आजमेर की सेंटर जेल में हत्का के मामले में सजा काट्रा कैदी धर्मवीर दूसरी बार भी पैरोल से फरार हो गया इससे दो साल पहले भी आरोपी धर्मवीर ने जेल से पैरोल के लिए अरजी लगाई और वे वापस नहीं लोटा जिसे बड़ी मशकत के बाद पुलिस ने इरिफ्तार कर जेल भीजवाया लेकिन दो साल बाद एक बार फिर धर्मवीर साथ दिन की पैरोल लेकर बाहर गया और फिर फरार हो गया आरोपी कैदी धर्मवीर मोलते गुचरात कर रहने वाला है और हालिया में दरगा इलाके में रह रहा था मामले की जानकरी देते हुए सेवलाइन थाना प्रभारी ने बताया कि आरोपी कैदी धर्मवीर 18-24 तारिक तक पैरोल पर गया था जिसकी वापस नहीं लोटने पर जेल प्रशासन ने मामला दर्ज कराया है पुलिस मामले की तफ्तीश में जुटी है आरोपी हत्या के मामले में 26 से जेल में बन आजीवन सजा काट रहा था जिसने 2017 में भी पैरोल पर फेरारी काटी है आब एक बार फिर जेल परशासन द्वारा मुकद में दर्ज कराया गया है पुलिस आरोपी केदी को गिरफतार करने की प्रयास में जुटी है दिनान 24 तारिक को सेंटर जेल करमशारी द्वार एक लिगरोल दर्ज कराएंगे कि धरमवीर शुरप धन्ना जो कि 7 दिन के 18 तार इसले के 24 तारिक तक कि पैरोल के गया था मानिन नियाले गाजे से तो 120 तारिक को वापिस ने आये इसके उसके खिलाब ठानी के मुकदम दर्ज कराएंगे यह मुझलू से गुजरात मेसर करेंगे कि हाल नया बाद आप दर्गाई लात एक किराएंगे